टेलीविज़न पर आप लोगों ने लगातार रामायण तो देखा ही होगा और रामायण का किरदार निभाने वाले यानी कि माता सीता का किरदार और श्री राम का किरदार निभाने वाले एक्टर्स को कुछ लोग या आप लोग आज भी भगवान के रूप में ही देखते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मेरा नाम है मेहंदी गर्ग। तो टीवी पर जो रामायण का सीरियल आता है उसके किरदारों को देख लोग उन एक्टर्स को भगवान समझने लगते हैं और हाल फिलहाल में भी आ, ऐसा ही हो रहा है कि उन एक्टर्स को भगवान समझने वाले लोग, उन दोनों ही एक्टर्स जिन्होंने माता सीता का रोल निभाया है या श्री राम का रोल निभाया है, उनकी हरकतों पर नज़र रखते हैं, खास नज़र बनाए रखते हैं। तो ऐसे में अब हम बात कर रहे हैं सीरियल रामायण में माता सीता का किरदार निभाकर देश में एक अलग ही पहचान बनाने वाली एक्ट्रेस dipika chikhlia की। एक्ट्रेस को लोग आज भी माता सीता के रूप में ही देखते हैं और उनको कभी-कभी ट्रोल भी कर देते हैं। तो एक बार फिर से एक्ट्रेस दीपिका अपने किसी वीडियो को लेकर जमकर Social Media पर ट्रोल हो रही हैं। तो बता दें कि 23 नवंबर को दीपिका ने अपनी शादी की सालगिरह सेलिब्रेट की है। इस खास मौके पर उन्होंने अपने पति के साथ कई सारी वीडियोस और कई फोटोज़ Social Media पर शेयर की हैं, अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट की हैं। इस वीडियो की एक फ़ोटो में एक्ट्रेस अपने पति Hemant Topiwala की गोद में बैठी दिखाई दे रही हैं। बाकी फ़ोटोज़ में वे पति के साथ अलग-अलग अंदाज में पोज देती नजर आ रही हैं और अलग-अलग अंदाज में वो फ़ोटोज़ जो हैं Social Media पर दिखाई दे रही हैं। लेकिन एक्ट्रेस का पति की गोद में बैठना Social Media पर यूज़र्स को और उनके फैंस को कतई पसंद नहीं आ रहा है और वो उनसे नाराज़ हो चले हैं और उन्होंने दीपिका को Social Media पर जमकर ट्रोल करना शुरू कर दिया है। एक यूज़र को दीपिका का ये अंदाज़ बिल्कुल भी पसंद नहीं आया और उन्होंने उन पर जमकर बरसात की, अपने गुस्से की और अपनी नाराज़गी की। तो उस यूज़र ने उस वीडियो के नीचे कमेंट किया है, माता मैया आपको ये वीडियो शूट नहीं करना चाहिए था, समाज में आपकी छवि सीता माँ की है, ना कि किसी बॉलीवुड हीरोइन की। ये एक कमेंट एक यूज़र ने किया। तो वहीं अगर दूसरे कमेंट की बात करें तो उसमें लिखा था कि सीता मैया आप ऐसी वीडियोस मत डाला करो। साथ ही एक यूज़र का कहना है कि आप ऐसी वीडियो मत डाला करो, पूरा इंडिया आपको भगवान मानता है। इसी तरह कई यूज़र्स ने दीपिका को Social Media पर जमकर ट्रोल कर दिया है। कुछ यूज़र्स ने हालांकि उनको उनकी सालगिरह की बधाई भी दी, लेकिन ज़्यादातर कमेंट्स उस फोटो को लेकर हैं जिसमें दीपिका अपने पति के साथ एक फ़ोटो में उनकी गोद में बैठी दिखाई दे रही हैं। तो उनके इस फोटो पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सीता माता का किरदार निभाने वाली दीपिका अपने निजी जीवन में ऐसी फ़ोटोज़ डालें या ना डालें, उस पर आपकी क्या राय है, ये भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी खबरों के लिए आप देखते रहिए India News.